जिसका जैसा चलित्र होता है उसका वैसा ही मित्र होता है सुदता होती है विचारों में आदमी कब पवित्र होता है फूलों में भी कीडे पाए जाते हैं पत्थ्रों में भी हीरे पाए जाते हैं बुराई को छोड़कर अच्छा ही देखिए तो सही नर में भी नारायन पाए जाते हैं मैं आप लोग के साथ हूं ये मेरा भग्य है पर आप सभी लोग मेरे साथ है ये मेरा सो भग्य है आँखे बंद करके जो प्रेम करे वो प्रेमी का है आँखे खोलके जो प्रेम करे वो दोस्त है आँखे दिखाके जो प्रेम करे वो पत्नी है अपनी आँखे बंद होने तक जो प्रेम करे वो मा है परंतु आखों में प्रेम ना जताते वे भी जो प्रेम करे वो पिता है बनाप्ती लोगों से साथधान रहना पहले तो रो रो कर आपका हाल पूछ लेंगे और फिर हस हस के जमाने वालों को बताएंगे अंदाज कुछ अलग है मेरे सोचने का सब को मंजिल का शोख है और मुझे सहीरास्तों का ये दुनिया इसलिए बुरी नहीं या बुरे लोग ज़्यादा है बलकि इसलिए बुरी है कि ये अच्छे लोग खामोश है हम उन्हें रुलाते हैं जो हमारी परवा करते हैं हम उनके लिए आसु भाते हैं जो कभी हमारी परवा नहीं करते हैं जो कभी हमारे लिए नहीं रोऊएंगे यही जीवन का सच है जब भी आपको यह ऐसास हो आप बदल जाएं क्योंकि बदलने के लिए कभी देरी नहीं होती बोलो मगर बोलने से पहले तोलो हार मत मानो निरंतर प्रियास करते रो पत्तर भी तैरता है विश्वास की शक्ती से आलस को छोडो किसमत को मोडो मुसीबतों से मत भागो सामना करो चरित्र से ही मिलता है सम्मान बोलो ऐसा जो समझने में आए हाथ आई सफलता पर ना इतराईए मिलकर रहे बाट कर खाए दूर की सोचोगे तो दूर तक जाओगे सफलता के लिए जरूरी है संगर्स बिना गिरे कैसे जानोगे उठने के तरीके सुधार की शुरुआत खुद से हो पैसा तो सब कमा लेते हैं खुश नसीब वो है जिसने इनसान का माना सीख लिया तो सब दुनिया में सिर्फ प्यार शेयर करो नफरत को अपने आसपास मत फटकने दो फिर देखना जिन्दगी कितनी हसी हो जाएगी सुनने की आदर डालो ताने मरने वालो की कमी नहीं है मुश्कुराने की आदर डालो रुनाने वालो की कमी नहीं है उपर उठने की आदर डालो टांग खिचने वालो की कमी नहीं है प्रोटसाहित करने की आदर डालो हतोईसाहित करने वालो की कमी नहीं है गलत का विरोत करने की आदर डालो सत्ते का साथ देने वालों की भी कमी नहीं है नजर रखो अपने विचार पर क्योंकि वे शब्द बनते हैं स कहार करना मwood अपने यूद्म रखो अपने चरित्र पर क्योंकि उस से जीवन आदर्श बनते हैं दुखी रहने के सिर्फ दशी कारण को सकते हैं देरी से सोना और बीलिल से उठना लेंदेन का शाफस न रखना किसी के लिए कुछ ना करना स्वेम की बातों को ही सत्य बताना किसी का विश्वास ना करना बिना कारण जूट बोलना कोई भी काम समय पर ना करना बिना मांगे सलहा देना बीते हुए सुक को बार-बार याद करना और हमेशा अपने लिए ही सोचना गमंड बता देता है कितना पैसा है संसकार बता देते हैं परिबार कैसा है बोली बता देती है इनसान कैसा है बहस बता देती है ज्यान कैसा है नजरे बता देती है सूरत कैसी है स्पर्स बता देता है नियत कैसी है मैंने कुछ लोग लगा रहा के हैं पीट पीछे बात करने के लिए पगार कुछ नहीं है उनकी पर काम बड़ी मानदारी से करते हैं यदि किसी व्यक्ति की कोई भी बात बुरी लगे तो दो तरह से सोचो यदि व्यक्ति महत्वपुन है तो बात भूल जाओ और यदि बात महत्वपुन है तो व्यक्ति को भूल जाओ जीवन के साथ सच्च मंत्र दरपण जूट बोलने नहीं देगा ज्यान भैबित होने नहीं देगा अध्यात्म मो करने नहीं देगा सप्ते कमजोर होने नहीं देगा प्रेम इर्शा करने नहीं देगा विस्वास दुखी होने नहीं देगा और करम आसफल होने नहीं देगा दोस्तों वीडियो कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में जरू बताएगा और वीडियो को लाइक करके शेयर करके सब्सक्राइब करके आप मेरा और मनोबल बढ़ा सकते हैं ताकि ऐसी वीडियो में लाता रहूं और दोस्तों आप पीस लाइफ चेंज को इंस्टागरम में भी फोलो कर सकते हैं